ms word में मैंने ये पैराग्राफ ले रखा है और जिस टाइप से मैंने इस पैराग्राफ के MARGIN को सेट करा हुआ है, ऐसे मुझे इस वाले पैराग्राफ को भी कराना है। तो इसका पहला तरीका तो यह है कि मैं उतने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ से रूलर के इस वाले Point पर क्लिक करके मैं इसको यहाँ पर ले आऊँगा, तो देखिए वो सेट हो जाएगा ये। और इसका दूसरा तरीका यह है, पैराग्राफ पे जाने के बाद मैं इसे डिक्रीज इंडेंट करा दूंगा, जैसे ये देखिए। और इसका तीसरा तरीका यह है कि मैं उतने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लूँगा जिसके अकॉर्डिंग मुझे इसका MARGIN सेट करना है और कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी कर दूंगा और उतने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लूँगा और कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट प्लस वी करूँगा तो देखिए वो सेट हो जाएगा, जैसे ये देखिए।